दोस्तों कई बार होता ये है कि हम कहीं जाते हैं या किसी भी जगह हमें कोई सॉंग रेंडमली सुनने को मिल जाता है और हमें वो बहुत ज़्यादा पसंद आ जाता है लेकिन हम नहीं जानते कि वो सॉंग कौन सा है और हमें बेचैनी होने लगते हैं उस सॉंग का नाम जानन कर उसका नाम, सिंगर का नाम, लिरिक्स वगरा आपके सामने निकालके रख देती है, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि क्या आपके साथ ऐसा कभी हुआ है कि कोई गाना आपको बहुत जादा पसंद आ गया हो और आप उसका नाम नहीं जानते हो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइट शेयर, सब्सक्राइब करके बेल रबाना बिल्कुल मत बुलिएगा, आएए देखते हैं एप कैसे काम करते हैं, एप को हम प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेते हैं, 4.6 स्टार की रेटिंग है और 500 मिलियन प्लस डाउनलोड हैं, चलिए इससे करते हैं, इंस्ट करना है, यह देखिए यह इसने सौंग सर्च कर लिया है, यह इससे दुमूसे वाले का सो हाई है, देखिए कितनी जल्दी यह सर्च कर लेता है, देखिए यदि आप इस गाने के लिरिक्स देखना चाहते हैं, तो यहां से देख सकते हैं, यह देखिए पूरे लिरिक्स यह लिखे हुए है ठीक है इसे हम करते हैं बैक ये आपका लेबरेरी में एड हो गया है जो भी सॉंग हम सेच करते हैं यहां लेबरेरी में आ जाता है ठीक है ये जो एप है यदि आप किसी और एप में भी गाले सुन रहे होंगे तो उसको सेच कर सकती है उसके लिए आपको यहा ठीक है इसे कर दीजे back, इसे कर दीजे try now, यदि आप Shazam app को Spotify से connect करना चाहते तो आप यहां से connect भी कर सकते हैं, आप कर लीजेगा, देखी इस जगे पर आपको दुनिया भर की गाने देखने को मिल जाएंगे, यहां से आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं, उनके lyrics देख सकते ह देखीए, अब हम एक और गाने को सर्च करते हैं, सबसे पहले इसको दबाईए, गाने को play करिए, यह आप देख सकते हैं, गाना इसने ले लिया है, ठीक है, इस तरीके से आप कोई भी गाने इसमे सर्च कर सकते हैं, दोस्तों इस app में एक और feature है, इसको बुलते हैं Auto Shazam, यदि आप इसको on करके छोड़ देंगे, उसके बाद यह automatic गाने जो भी इसको सुनाई पड़ेंगे, यह सर्च करता रहेगा, और आपको बाद में शो कर देगा, अब हम इसे कर देते हैं, off, दोस्तों और यदि आप इसी app में कोई गाना सुनना चाहते हैं, तो आप यहां स पाना साच कर सकते हैं और सुन सकते हैं